कि अजनाब मेरा नाम आशिक ऐखली है driver हूं जनाब तो मेरी भीवी के delivery होने वाली थी जनाब थो हम संगल्दान थे वहां से रैफल किया गिए रामबन तो रामबन में जैसे पुंचे तो उन्हें यहां पर हुमारा टेस्ट किया यहां थे रहे जिदो उन्होंने हमें यहां पे डिलेवरी कर दी जनाबी तो मैं शुक्र गुजार हूं डाक्टरों का जनने हमें यहां पे रखा पाजिटिव आने के बाद भी यहां पे रखा तो मैं बहुत शुक्र गुजार हूं कि यहां पे हमें रखा और हमारी डिलेवरी यहां पे immediately अपने staff को बोला कि कोई ऐसा hospital के कोई ऐसा room select करो जिसमें हम यह delivery कार सकें तो हमने उपर एक room को Select किया जिसमें हमने उसकी delivery conduct की delivery के बाद माँ और बच्चा जो donव वो बिलकुल थंदरुस्थ हैं और हमने ये step उसकी बहतरी के लिए patient की बहतरी के लिए उठाया और हर SOP जो as per SOP हमने ये काम किया हमने पूरे precautions लिए क्योंकि वो red positive थी तो अपने staff को भी मैंने पहले बोल जाता है कि पूले as SOP जो भी है guidelines हमें तो उसके guidelines पर चलके ये delivery normally conduct करना है इसलिए शाट ही नहीं पड़ी क्योंकि हमने जल्दी इंटर्वेंशन की तो हमने जल्दी है delivery conduct की जिसकी वज़े से उसको ज्यादा बलीडिंग नहीं हुई और वो बगया करना hospital है वहाँ पहर तो जो कोविड हॉस्पिल होस्पिल इसका जो ठेटर है वह में बंद किया है क्योंकि उसके साथ एडर अडिशन हाल में हमारे पास कोविड पास्टू पेशिट्व पेशिंट्स होते इसलिए उपर आपर आपर आपर्वाला जो अपरेशन तेटर वह म ने आज यहां पे जाइन किया है तो मैं यही पब्लिक के साब ने बोल पब्लिक को करने करना चाहता हूं कि यह स्टाफ आज अच्छा हमारे पास डॉक्टर्स भी अच्छे हैं यह ऐसा कुछ नहीं कि हमें कोई शाटेज है यहां पे और हमारा यह जो ट्रीटमेंट का सिलसला यहां पेशन्स को चर रहा है कोई पास पेशन्स को वह भी बहुत अच्छा है एस पर गाइडलाइन समुन को ट्रीट कर रहे है और उपर वाले का शुकर है कि बहुत से पेशन्स यहां से ठीक होके जा रहे हैं क्या गया था वह नेगिटिव है तो बच्चे का अभी उसके अभी रपोर्ट नहीं मिली उसका टेस्ट किया है उनने अभी रपोर्ट कुछ देर के बाद हमें मिल जाएगी